सिंह जी, आपके आशीर्वचनों से हम प्रभावित हुए, हम अभिभावित हुए। अब मैं इनवाइट करता हूं Mufti Muhammad Saeed Khan साहब को, जो इस्लामिक स्कॉलर और मदनी ट्रस्ट के फाउंडर हैं और ख़ुद पाकिस्तान से आए हैं। मुझे उनको, अ, दो मिनट मिलने का सौभाग्य मिला था। भारत से और भारत के प्रेम से बड़े प्रभावित हुए वो मुफ्ती, Mufti Muhammad Saeed साहब।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें दावत देने का बहुत बहुत शुक्रिया और तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि Sri Sri Ravi Shankar जी ने इस काबिल समझा और जिस तरह उनके और उनके रुफ़क़ा में और उनके दिलों में हमारे लिए मोहब्बत है, हम भी उनके लिए उससे बढ़ के मोहब्बत का इजहार करते हैं। और हम सबको ये जान लेना चाहिए कि दुनिया में तमाम मसाइल हल हो सकते हैं, लेकिन अना का मसला ऐसा ख़राब है कि ये हल नहीं होता। और दुनिया में जितने दानिशमंद थे उन सब ने ये कहा, और आज जनाब वाला Sri Sri Ravi Shankar भी यही कहते हैं कि दिया अपनी अना को जो हमने उठा, वो जो पर्दा सा बीच में था न रहा। दिया अपनी अना को जो हमने उठा, वो जो पर्दा सा बीच में था न रहा। न वो पर्दे में अब रहे पर्दा नशी, कोई दूसरा उसके सिवा न रहा। ये आलमगीर अखुव्वत और आलमी सतह पे भाईचारा, ये वो आवाज़ नहीं है जिसको उन्होंने कुछ पहली मर्तबा फरमाया हो। दुनिया भर में खुदा के अच्छे बंदे इसी चीज़ की तरफ दावत देते रहे और हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के आखिरी पहर में अल्लाह के सामने कुछ कस्में खाते थे।
और कहते थे कि कसम है ए रब परमात्मा तू एक ही है, और कसम है इस बात पर भी कि अन्नल इबाद कुल्लुहुम इख्वा, अल्लाह तेरे सारे बंदे आपस में भाई भाई। सो हमें चाहिए कि इस अखुवत को आम करें और अरबाब बस्त कुशाद वो हिंदुस्तान के हों या पाकिस्तान के या दुनिया भर में कहीं के, उन्हें चाहिए कि वो देखें और कहें कि अपने बेनूर चरागों को ज़िया दी जाए, अपने बेनूर चरागों को ज़िया दी जाए, न कि हमसाए के कंदील बुझा दी जाए। ये नहीं करना, किसी को नहीं करना। हम सबको चाहिए कि हम अपने मन में झांकें और वो परमात्मा खुद अपने मुतअल्लिक आखिरी वही में कहता है वफ़ी अनफुसिकुम अफ़ला तुबसिरून, और हम तो तुम्हारे दिल में बिला कम व कैफ मौजूद हैं, गौर नहीं करते। आराम करदाई बनिहा खाना ए मनम, मेरे दिल में छुपा हुआ बिल्कुल सुकून से है। खल्क़े दरी गमा कि वह महफिल नशिस्ताई, और लोग समझ रहे हैं कि वो महफिल में है। इसलिए हम सब लोगों को चाहिए, जितने देशों के लोग जमा हुए हैं, हम मोहब्बत के इस पैगाम को आम करें, हम अमन के इस पैगाम को आम करें। खुदा कहता है बस सुलह खैर, लोगों सुलह अच्छी चीज़ है। खुदा ये नहीं कहता कि अल हर्ब खैर, जंग अच्छी चीज़। खुदा ये कहता है कि मन अहयाहा फ़कअन्नमा अहयन्नास जमीआ, जिसने एक इंसान की ज़िंदगी बचा ली उसने पूरी इंसानियत की ज़िंदगी बचा ली। और खुदा हमें अपनी वही में कहता है वह ज़ल्मऊदतु सुइलत, और जब वो जिंदा गाड़ी गई बच्ची उसे हम अपने सामने उठाएंगे और हम कहेंगे बेअय्यि ज़म्बिन कुतिलत, तू किस गुनाह में मारी गई थी। हम सबको चाहिए कि हम अमन, आश्ती, आराम, मोहब्बत, सुलह, इसके पैगाम को आम करें। आपका शुक्रिया, आपने हमें सुना। अस्सलाम वालेकुम।
बहुत अच्छा। एक बात हम सबको समझना चाहिए, जितना दुनिया के किसी और स्थान पर आतंकवाद से लोग त्रस्त हैं, उतना पाकिस्तान भी त्रस्त है। इसलिए पाकिस्तान और हिंदुस्तान और सभी देशों के वास्ते हम ये बात याद रखें, हम सब मानव है, इस दुनिया के हम सब एक अंग है, प्रभु ईश्वर के पुत्र है। इस बात को हम कायम करेंगे। इस तरह से प्यार और मोहब्बत, सियासी जहाँ भी जो भी हो, हम प्यार और मोहब्बत का मजहबी लोग, रहनुमा लोग उसको बढ़ाते जाएंगे, फैलाते जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान हिंदुस्तान सब मैत्रीपूर्ण आगे बढ़े। जय हिंद और पाकिस्तान जिंदाबाद, साथ साथ चले।
पाकिस्तान जिंदाबाद।
जय हिंद। देखिए, जब एक का जीत होता है दूसरे को हार होना ऐसा जरूरी नहीं है। यहाँ विन विन सिचुएशन है, हम भी जीते वो भी, जीतना जिताना ये है धर्म। खुद भी जीतो और जिताओ सबको, ये बात है, ये प्यार का लफ्ज है। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान से 100 से अधिक लोग आए हैं, ये सब हमारे प्यारे भाई बहनों, बहुत लोग और भी आएंगे, वहाँ देख भी रहे होंगे। हम सब ऐसी एक मैत्री का, भाईचारे का, प्रेम का संदेश आज इस मंच से और गूंज उठे। बहुत बहुत शुक्रिया आप।